असलाम लेकुम स्टुडेंट्स और यू अच्छा लास्ट टाइम आप लोगों को यार है हमने पेज नंबर 25 पे A और B वर्ड प्राब्लम की थी आज हम C करेंगे वर्ड प्राब्लम आपकी C वाली वर्ड प्राब्लम है वो पूछ रहा है कि इन अफ्षा हाउस अफ्षा के घर में देर आर 15 डोग्स यानि के 15 खुटे हैं और 12 बारां भी लियाएं वो पूछ रहा है कितने बताओ कितने जानवर आर देर आल टोगेदर टोटल कितने होंगे यानि कि सारे जितने डोग्स हैं और जितनी केट्स हैं आपने सब को काउंट करना है आपको बता है कि हम आल टोगेदर में क्या करते हैं प्लस करते हैं तो उसके लिए आपने सबसे पहले स्टेटमेंट बनानी है स्टेटमेंट आपने किस तरह बनानी है यहां से देखना है number of dogs कितने है 15 वो आपने नीचे लिखना है solution में number of dogs is equal to 15 फिर आपको जो उसने दिया हुआ है cats की जितनी strength ती जितनी है total आपको strength दी cats कितनी है 12 number of cats कितनी है 12 लिखती है last person जो पूछा है how many animals are there altogether तो आपने लिखना है animals are together यानि कि total animals कितने है और plus का sign लगाना नहीं भूलना यह लाजमी है आपने साथ लगाना है वरना आपको question गलत हो जाएगा 15 के नीचे आपने 12 लिखा है लिखने के बाद आपने 5 में 2 प्लस किया तो क्या आया 7 1 में हमने 1 प्लस किया 2 यानि कि उसके पास total कितने दोनों के पास कितने animals थे sorry अफशा के घर में कितने total animals थे cats और dogs total 27 थे next आपकी word problem है page number 31 पे आपकी A वाली word problem है माहा plants 25 trees माहा ने 25 तरफ उगाएं या लगाएं है आईशा plants 18 more आईशा ने क्या किया है कि वहां पे ही 18 मजीद लगा दी है more का मतलब यानि कि और ज्यादा how many trees do they plant all together आपने बताना है कि उन दोनों ने total कितने प्लांट्स लगाएं यानि कि माहा ने 25 लगाएं और आईशा ने 18 लगाएं आपने बताना है कि total उन दोनों ने कितने लगाएं तो जब भी आपने total निकालना होता है किसी भी चीज़ के ज़्यादा मौक निकालनी होती है तो हम उसको प्लस करते हैं तो स्लूशन में आपने पहले लिखना है कि माहा प्लांट्स ट्रीस यानि माहा ने कितने प्लांट्स लगाएं 25 आईशा प्लांट्स मोर आईशा ने मजीद और कितने लगाए थे 18 दे प्लांट औल तोगेदर या आपने स्टेट्मेंट अपने कॉपी के ऊपर लिखनी है और इसका टाइटल पेज भी आपने पहले बना लेना है दे प्लांट्स के अधर में आपने लिखना है उनको प्लस करके उनका अंसर यानिका हमने लिख लिख लिया आईशा प्लांट्स मोर 18 दोनों को लिखने के बाद 13 आया आपको पता है कि 13 आजए जब हमारी 10 स्विन वैल्यू हाजए तो हम 10 स्कोपर करी दे दें त्री नीचे लिखेंगे 1 करी देंगे इनको प्लस करेंगे 2 प्लस 1 3 और 3 प्लस 1 4 या अपने प्लस का साइन साथ लाजमी लगान है नेक्स अम निशाला पेज नबर 31 की बी और डी वाली सी वाली वर प्रॉब्लम करेंगे